नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं S P nine news. स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम करेंगे जनसंख्या नियंत्रण के मामलों को लेकर। जी हाँ, इस वक्त मुस्लिम जो है वो बीजेपी से नाराज चल रहा है और तो और ये भी देखा जा रहा है बीजेपी में दो फाड़ हो गई है। कैसे जनसंख्या नियंत्रण मामले को लेकर बीजेपी आपस में ही घिर गई और ओवैसी ने क्या कुछ कहा है और किस तरह मुसलमान आज सड़कों पर उतरकर बीजेपी के खिलाफ धरना प्रदर्शन दे रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। दरअसल अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सीधे तौर पर एक वर्ग का नाम नहीं लिया, लेकिन इशारों इशारों में उन्होंने कहा कि एक वर्ग जो है उनकी जनसंख्या लगातार बढ़ती चली जा रही है, जो कि इस देश के लिए ठीक नहीं है। ये बात किसके लिए कह रहे थे योगी आदित्यनाथ, ये सबको पता चल गया। ऐसे में मुख्तार अब्बास नकवी ने मोर्चा संभाल लिया। जी हाँ, अल्पसंख्यक मंत्रालय के मंत्री जिन्होंने अभी हाल ही में इस्तीफा दिया है, मुख्तार अब्बास नकवी ने योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, योगी जी, एक खास धर्म के लोग जनसंख्या को नहीं बढ़ा रहे। इस देश में जनसंख्या के बढ़ने की सबसे बड़ी वजह क्या है? लोग शिक्षित नहीं है, लोग जागरूक नहीं है और एक ही वर्ग की जनसंख्या नहीं बढ़ रही है, अन्य वर्ग की भी बढ़ रही है। तो समझिएगा किस तरह मुसलमानों के समर्थन में तो उतर आए मुख्तार अब्बास नकवी और बीजेपी के खिलाफ बात कर रहे हैं। तो क्या वाकई जानबूझकर मुख्तार अब्बास नकवी से अल्पसंख्यक मंत्रालय का पद छीना गया? क्या स्मृति ईरानी को खुश करने के लिए ये पद सौंपा गया, उन्हें बनाया गया अल्पसंख्यक मंत्रालय का मंत्री? और तो और ये भी देखा जा रहा है कि जिस तरह मुख्तार अब्बास नकवी ने बयान दिया वो बताता है कि बीजेपी में हालात ठीक नहीं चल रहे। बीजेपी में अंदर खाने स्थिति बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि पार्टी के अंदर के बहुत सारे ऐसे नेता और मंत्री हैं जो पीएम मोदी से नाराज बताए जा रहे हैं। दरअसल इस बीच ओवैसी, asaduddin owaisi, उन्होंने भी जमकर बीजेपी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि ये क्या मजाक बना रखा है, ये क्या कहा जा रहा है, एक खास धर्म के लोगों को हमेशा टारगेट किया जा रहा है, एक खास धर्म के लोगों को हमेशा परेशान किया जा रहा है, ऐसा नहीं चलेगा। क्या कुछ कह रहे हैं asaduddin owaisi और किस तरह बीजेपी को लताड़ा है उन्होंने, ध्यान से देखिए रिपोर्ट।
क्या क्या ये बात, क्या पॉपुलेशन की वजह से मोदी सरकार चीन जो एक हज़ार स्क्वायर किलोमीटर की भारत की ज़मीन पर कब्जा करके बैठा है पिछले दो साल से, पॉपुलेशन की वजह से नहीं हटा पा रही उनको? क्या पॉपुलेशन की वजह से भारत के प्रधानमंत्री चीन का नाम लेने से डरते हैं?
आप लोग इस बात को समझिए, जो गलती चीन ने की वो भारत को नहीं करनी चाहिए। आप लोग बार बार चीन चीन क्यों पॉपुलेशन आगे बढ़ जाएगा, तो कभी जाकर हैदराबाद हो, दिल्ली हो, मुंबई हो, पुणे हो, जाकर फर्टिलिटी सेंटर्स में पूछिए उन माँ बाप से, पूछिए कि किस तरह तड़प रहे हैं वो लोग औलाद के लिए। पूछिए कभी जाकर, आप उस पर भी स्टोरी करिए।
सर, क्या, क्या भारत सरकार अगर दो बच्चों का कानून लेके आती है तो आप उसको समर्थन करेंगे?
मैं बिल्कुल समर्थन नहीं करूंगा क्योंकि ये भारत के हित में नहीं होगा। और खुद मोदी सरकार जो ये बात कह चुकी है ना, सुप्रीम कोर्ट में आपने एफिडेविट दिया, पार्लियामेंट में आपके हेल्थ मिनिस्टर ने कह दिया, अब आप हेडलाइन चलाएंगे ओवैसी ने यह कहा है। आपको यह हेडलाइन चलानी चाहिए कि मोदी ओवैसी ने वो बात कही है जो मोदी सरकार ने पार्लियामेंट में कही और सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दाखिल किया था इस बारे में, जो सही था वो एफिडेविट। खुद ब खुद भारत का population T F R rate decline हो रहा है। दो हज़ार तीस तक भारत का पॉपुलेशन स्टेबलाइज हो जाएगा। मगर जितनी चीख पुकार, जितनी पेट में और सर में दर्द जो हो रहा है उन लोगों को, अरे जरा तो शर्म रखो। जो डेमोग्राफिक डिविडेंड भारत में है, हमारे भारत की पचास फीसद आबादी पच्चीस साल के कम उम्र के युवाओं की है, कुछ तो करो उनके लिए। मोदी सरकार ने क्या किया बताओ? साठ फीसद आबादी चालीस साल से कम उम्र की, आपने क्या किया आठ साल में बताओ? इस पर डिबेट होनी चाहिए। बेरोजगारी इस मुल्क का सबसे बड़ा बर्निंग मसला है। अब रहा सवाल, मोहन भागवत साहब ने यह भी कह दिया कन्वर्जन, क्या कन्वर्जन से भारत को क्या ताल्लुक? मोहन भागवत साहब बताइए, मोहन भागवत साहब के क्या भारत का कोई रिलीजन है? भारत का कोई रिलीजन नहीं है। भारत सब रिलीजन को मानता ही है, भारत की खूबसूरती है। भारत का कोई रिलीजन है क्या? आप चाहते हैं कि भारत का एक रिलीजन हो जाए, आर एस एस चाहती कि भारत का एक रिलीजन हो, एक कल्चर हो, एक जबान हो, ये नहीं हो सकता। इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि भारत एक मल्टीकल्चरल मुल्क रहा है और रहेगा। क्या आप साउथ की तहजीब को नॉर्थ में फोर्सिबली इंप्लीमेंट कर सकते? नहीं कर सकते। क्या आप एक रिलीजन को इंप्लीमेंट कर सकते? नहीं कर सकते। भारत की खूबसूरती है। अरे भाई आप इतना डर क्यों रहे कन्वर्जन से? मुझे समझ नहीं आ रहा मोहन भागवत साहब, डरने की बात क्या है? कन्वर्जन तो एक इंसान का चॉइस है ना, चॉइस तो भारत के संविधान में फंडामेंटल राइट है। पुट्टू स्वामी जजमेंट के बाद मोहन भागवत साहब चॉइस एक फंडामेंटल राइट बन चुका है। कोई मजहब चेंज करेगा उससे तकलीफ क्या आपको क्या हो रही है?
कोई भगवान को नहीं मानता, नहीं मानता, ठीक है, यही तो खूबसूरती है भारत की। और और देखिए मोहन भगवत साहब, एक बात याद रखिए, हिंदुत्व में और भारतीयता में बहुत फर्क है।
तो क्या
हिंदुत्व में और भारतीयता एक नहीं है मोहन भगवत साहब, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं।
सर, क्या आप फिर कहना चाह रहे हैं कि कन्वर्जन सही है?
अगर आपका मन लगता है कि मैं कन, मैं कन्वर्ट करना चाह रहा हूं, तो मैं कौन होता हूं रोकने वाला आपको? मैं कौन होता हूं रोकने वाला आपको?
कन्वर्जन जबरदस्ती पे होते हैं सर,
जबर देखिए, जबर अगर देखिए सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स हैं, किसी कन्वर्जन छोड़िए, किसी पे भी जबरदस्ती नहीं कर सकते आप। भाई आप तो नाम पूछकर मारते हैं, वो जबरदस्ती नहीं है। गोश्त रखने के शुबे में आप वीडियो बनाकर मारते हैं, वो क्या है फिर? अगर कोई कन्वर्ट होना चाहता है, जैसा कि एक आ, वो एक्स उत्तर प्रदेश के वक्फ बोर्ड चेयरमैन थे, वो कन्वर्ट हो गए, उस पर मोहन भगवत बोलो, उस पर बोलिए, अरे उस पर बोलेंगे नहीं, हाँ हाँ, वहां मर्जी आ गई, वहां मर्जी आ गई प्यारे, क्या बात है, वाह वाह, आपकी आपकी मोहब्बत सलामत रहे उस आइडियोलॉजी के लिए।
मर्जी से गए, मर्जी नहीं नहीं, वो जो कन्वर् नहीं नहीं जो कन्वर्जन होते हैं जबरदस्ती से होते हैं, उसके लिए वही तो प्रॉब्लम है।
सर अ, सर कल कल मोहन भागवत साहब ने ये भी कहा कि पॉपुलेशन के मुतल्लिक उन्होंने ये बात बोली कि जनसंख्या पैदा करना सिर्फ जानवरों का काम है, मतलब।
सुनिए, मोहन भगवत साहब को संविधान पढ़ना चाहिए। आप संविधान को कब माने हमको मालूम। अब भारत पचहत्तरवीं आज़ादी यौम आज़ादी मनाने जा रहा है, तिरंगे को आप कब माने, ऑर्गेनाइजर पढ़ लो आप। आपने तीन रंग के बारे में आपके उस वक्त के सरसंचालक ने क्या कहा था वो पढ़ लो आप। जनगण मन के बारे में आपके उस वक्त के सरसंचालक ने क्या कहा था पढ़ लो आप। मोहन भगवत साहब, मेरी आपसे गुजारिश है कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स पढ़िए भारत के संविधान के। आप लोग के दिमाग में खाली चौवालीस घुसा हुआ है। क्या डायरेक्टिव प्रिंसिपल में नहीं लिखा गया कि जो कमजोर होगा उसको ताकतवर बनाया जाएगा? सोशली कमजोर होगा ताकतवर बनाओ, इकोनॉमिकली कमजोर होगा ताकतवर बनाओ, पॉलिटिकली कमजोर होगा ताकतवर बनाओ। यही तो बात है, इक्वालिटी अमोंग इक्वल्स की बात करता है संविधान। ये समझते नहीं, समझना नहीं चाह रहे इन चीजों को, जानते हैं।
मगर अपनी आइडियोलॉजी पर अपनी आइडियोलॉजी उन पर इतना गालिब आ चुकी है कि किसी को सच्चाई को दूसरी सच मानते ही नहीं है, बस अपने आप को सच मानते हैं। सच्चाई संविधान है, उसको मानना पड़ेगा।
सर, ये अभी संसद में अनपार्लियामेंट्री वर्ड्स के बारे में कहा जा रहा है कि अब से कुछ चर्चे हैं।
अब एक बात सुनिए, एक बात सुनिए, हम तो जो किताब जिन्होंने छपाया उनसे हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई प्रोसीजर पे पर तो बात कर लो, पार्लियामेंट के रूल्स पे तो बात कर लो। बिल आता है सरकार का, एक ही दिन में बिल आता है, मेंबर्स कैसे पढ़ेंगे और उसको स्टैंडिंग कमेटी रेफर नहीं करते, वो क्या रूल प्रोसीजर में नहीं है? रूल प्रोसीजर के तहत स्टैंडिंग कमेटी, अब स्टैंडिंग कमेटी रेफर नहीं करते। और अनपार्लियामेंट्री वर्ड के दूर की बात, वो अहम नहीं है, कंटेक्स्ट अहम है।
तो देखा आपने हमारी एक खास रिपोर्ट जिसमें हमने आपको विस्तार से दिखाया। दरअसल सीधे सीधे तौर पर अगर आज देखा जाए तो फिलहाल जनसंख्या नियंत्रण को लेकर जो बहस छिड़ गई है मुस्लिमों में, हिंदुओं में, बी जे पी नेता और मुस्लिम नेताओं की तरफ से लगातार जो बात हो रही है, ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार क्यों दो हज़ार चौदह के बाद से हिंदू मुसलमान जैसे मुद्दे उठ रहे हैं, क्यों दो हज़ार चौदह के बाद से हिंदू मुसलमान होता नजर आ रहा है। दरअसल स्थिति की अगर हम बात करें तो सीधे तौर पर यह देखा जा रहा है कि हिंदू मुसलमान होना ये देश के लिए अच्छी नहीं है, देश के लिए सही नहीं है। देश जिस गड्ढे में जा रहा है, महंगाई लगातार आसमान छू रही है, देश में लगातार हम देख रहे हैं लोगों की मुश्किलें बढ़ रही हैं, रोजगार नहीं है, बेरोजगार हैं लोग, अर्थव्यवस्था गड्ढे में जा रही है और सरकार हिंदू मुसलमान कर रही है। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि दो हज़ार चौदह के बाद से जो हालात हुए हैं, इसके आगे के हालात बिल्कुल भी अच्छे दिखते नजर नहीं आ रहे, क्योंकि मौजूदा समय के हालात सीधे तौर पर ये इशारा कर रहे हैं कि आने वाले वक्त में बहुत बड़ा झटका देश को लगने वाला है और शायद श्रीलंका से बदतर हालात इस देश के होते नजर आएंगे। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।